हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं Dineshwar Maharaj आप सबका स्वागत करता हूं। जैसे मैं आप सबको आज एक छोटी सी कहानी बताने वाला हूं जिससे आप सुनेंगे अच्छा लगेगा। आपने गौरैया जो चिड़िया होती है उसका नाम आपने सुना होगा, उसके बारे में कुछ बताना चाहूंगा मैं। आपके घर के अंदर देखें, अगर उसका घोंसला हो तो उस घोंसले को आप वैसा ही रहने दें, उस घोंसले को आप वैसा ही रहने दें, ऐसा नहीं कि उस घोंसले को निकाल कर बाहर फेंक दें, तो उनकी दुनिया उजड़ जाती है। तो मैं आप सबको मैं बताना चाहूंगा, उसे आप गौर से सुने। गौरैया चिड़िया आज भी स्वर्ग में जाती है। गौरैया चिड़िया जो होता है उसमें मेल फीमेल दोनों होते हैं, वो आज भी स्वर्ग में जाती है। किसी ने आप सबको बताया नहीं होगा तो मैं आपको बता रहा हूं, उसे आप एक बार नोट कर लें। वो चाहे तो आपकी दिन दुनिया बदल दे अगर आप उसके माइंड में आ गए। बार बार आप उसके घोंसले को निकाल कर फेंकेंगे तो उसके माइंड से निकल जाएंगे आप। इसलिए एक छोटी सी कहानी एक मैसेज के तौर पे आप सबको मैं देना चाहूंगा, उसे आप सुने। एक समय की बात थी, एक ब्राह्मण थे, उनके दादा परदादा हमेशा पूजा पाठ करवाते थे और जो मिलता था दान में वो लेकर घर आते थे। वैसे ही उनकी रीति रिवाज चले आ रही थी। घर उनका टूटा फूटा था। गौरैया चिड़िया का जो घोंसला था उस घोंसले में दोनों पति पत्नी बैठे हुए थे। एक दूसरे में बात हो रही थी कि यार ये पंडित जी का जो हालत है ना, वो देखकर मुझे सहन नहीं होता। जब वो घर के अंदर आते हैं और बोलते हैं कि क्या करें, सुबह में भी एक सवा किलो अनाज मिल जाता है और शाम में तो जाने का दिल ही नहीं करता है। सवा किलो अनाज में मैं क्या कर लूंगा। तो पंडित जी की औरत बोलती थी, धैर्य रखें, सब सही होगा। जब भी वो पंडित जी जब आते थे घर पे, सुबह में टाइम पे चले जाते थे कहीं ना कहीं, जहां से दावत आती थी या जहां पे बुलाया जाता था उनको, वहां चले जाते थे। शाम के टाइम जब घर पे रिटर्न आते थे तो यही एक बात बोलते थे, एक सवा किलो तक ही अनाज मिलता है, उससे ज्यादा मिलता नहीं, क्या करें। गौरैया चिड़िया देख रहा था, देख रहा था, देखते देखते उसने अपने औरत से बोला, जो पति पत्नी थे ना, उनमें अपने औरत से बोला कि एक काम करता हूं मैं, पंडित जी का कुछ भला कर देते हैं।
तो दूसरे ने बोला ठीक है, जैसा समझते हैं आप वैसा करें आप, क्योंकि काफी टाइम से इनके घर के अंदर ही हमारा घर है, हमारा घोंसला है, और आज तक उन्होंने मेरे घोंसले के ऊपर हाथ नहीं डाला या घोंसला निकाल कर फेंका, तो इनका कुछ ना कुछ उपाय लगाइए। तो वो चिड़िया उड़ा स्वर्ग में गया। स्वर्ग में पहले वहां का माहौल देख लिया कि कैसे क्या लाना है, क्या करना है, कैसे करना है, इस तरीके से। तो क्या करता था, वहां से चावल का एक दाना अपने चोच में फंसाता था और पंडित जी के पास लेके आता था। जो चावल उनको मिलता था, दान दक्षिणा में मिलता था चावल, उसी चावल के अंदर वो मिला देता था। तो वो चावल बढ़ते गया। वो जब भी स्वर्ग में जाए, एक चावल के दाने वो लेकर आता था और पंडित जी के अनाज के अंदर मिला देता था। ऐसा करते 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 इनके पास अनाज बहुत आने लगा। अब ये क्या करते थे, उस अनाज को बेचना चालू कर दिया। उस अनाज को बेचते बेचते पैसे कमा लिया, सब कुछ हो गया। गौरैया चिड़िया जो है उसका जो काम था वो बेचारा वही कर रहा था। तो इनके माइंड में एक दिन आया, पैसे का एक जो घमंड होता है, उन्होंने अपने पत्नी को बोला कि काम करते ही ये पुराना घर है, बहुत टूटा फूटा है, इसे बनवाते हैं। तो उन्होंने क्या किया, घर बनवाने के टाइम पे वो चिड़िया का घोंसला निकालकर फेंक दिया। जब दोनों इकट्ठे हुए, गौरैया चिड़िया जो पति पत्नी थे, जब इकट्ठे हुए तो देखे कि अच्छा पंडित जी घर बना रहे हैं, कोई बात नहीं, घर बना लेने दो, उसके बाद हम अपना घोंसला लगा देंगे, अच्छा है, तरक्की होनी चाहिए। इन्होंने जब घर बना के रेडी कर दिया तो जैसे सब घर में रहने जाते हैं उसी तरीके से फिर गौरैया चिड़िया ने अपना घोंसला लगा दिया। पंडित जी शाम को आए, देखे, अरे बोले तुम्हारा दिमाग खराब है, ये घोंसला कैसे आ गया, तुम देखते नहीं हो गया। फिर उसे निकाल कर फेंक दिया। गौरैया चिड़िया देखा, बोला कोई बात नहीं, फिर हम लगा लेंगे। दूसरे दिन फिर घोंसला लगाता है वो, और पंडित जी आते हैं, बोलते हद हो गई, ये चिड़िया क्यों ऐसा करते, क्या करते ऐसा कि ये घर के अंदर ही आके अपना घोंसला बनाते, मतलब क्या है, इनके बाप का राज है। दूसरे दिन भी घोंसला निकाल कर फेंक देते हैं। अब घर के सामने एक पेड़ होता है, उसी पेड़ पे दोनों बैठते हैं और बोलते हैं कि आजकल इंसानों का साथ भी देना गुनाह है। पहले टूटा फूटा था, लेकिन उस समय तो घोंसला नहीं फेंका जाता था, उस समय हम लोग आराम से रहते थे। इनका मैंने क्या भला करना स्टार्ट कर दिया और ये मुझे रोड पर उठा के फेंक दिया। फिर उसका दिमाग खराब हुआ, फिर क्या किया आप सोच भी नहीं सकते। पंडित जी जो अनाज लेकर आते थे उसी अनाज में से एक दाना उठाता था, वो स्वर्ग में ले जाके रख देता था और ऐसे ही करते गया। फिर ये रिटर्न रोड पर आ गया, इनकी हालत पहले जैसी हो गई। तब उनको अफसोस हुआ कि इंसान बढ़ता है तो बहुत आगे निकल जाता है और गिरता है तो बहुत नीचे गिर जाता है। तो ये एक सीख थी, ये एक बताने का कारण था। पंडित को उस समय भी समझ में नहीं आया कि मैंने क्या गलत किया क्या नहीं किया। वो बस इतना ही समझते रहा कि ऊपर वाला तरक्की भी देता है और तरक्की छीन भी लेता है। तो ये ध्यान में रखना, आपके घर के अंदर जो चिड़िया होती है, चिड़ियों का जब सम्मान करोगे आप तो आपका सम्मान होगा, हंड्रेड परसेंट सम्मान होगा। अभी आपको मैं बता रहा हूँ, ये मैं मेरे घर के अंदर ये जो पर्दा लगा हुआ है ना, पर्दे के बाहर गैलरी है, एसी का पूरा के-, केबिन बना हुआ है, उसके ऊपर कबूतर भी आके बैठते हैं, रात भर चिल्लाते भी हैं, उनका घोंसला भी लगा हुआ है, फिर भी मैं नहीं हटाता। खैर ये तो स्वर्ग में जाते नहीं है, पर ठीक है, जैसा भी है बढ़िया है, सब ठीक ठाक है। तो मेरा बोलने का तात्पर्य यह है कि कभी किसी को तकलीफ नहीं देना चाहिए। जो आपके जड़ में है, जो आपके नसीब में है, वो आपको मिलेगा, चाहे कोई कुछ भी कर ले। जंगल हो या पेड़ हो या झाड़ी जंगल हो। लेकिन एक चीज और ध्यान में रखना, झाड़ी जंगल हो चाहे कुछ भी हो, अगर जहां पे भी घोंसला होता है चिड़ियों का, तो उनका रहने का घर होता है, उसे आप मत हटाएं। या घर में हो या पेड़ों पे हो, उसे मत हटाएं, उनको घर से बेघर ना करें, नहीं तो आप भी घर से बेघर हो जाओगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। और ये वीडियो आप सबको पसंद आए तो प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much. जय माता दी।